दोस्तों, क्या होगा अगर दुनिया का सबसे बड़ा मगरमच्छ और दुनिया की सबसे बड़ी shark, ग्रेट वाइट shark, अगर आमने सामने आके भिड़ जाएँ तो इन दोनों जानवर में से कौन जीतेगा? तो आज की इस वीडियो में हम लोग यही जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, एक जानवर है जो सात मीटर तक हो सकता है रेयरली, और ग्रेट वाइट shark जो भी सात मीटर की हो सकती है आसानी से। दोस्तों, मगरमच्छ कभी-कभी ही बहुत रेयर ही होता है, जैसे लोलोंग, वो भी सात मीटर का नहीं था, पर प्रोबेबली एक मगरमच्छ को दुनिया भर के लोग जानते हैं, पर उसको आज तक खोजा नहीं जा पाया है। उसकी भी डॉक्यूमेंट्री है लोलोंग के बाद, तो वो आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले अब हम लोग जान लेते हैं इन दोनों जानवरों में से जीतेगा कौन। दोस्तों, अगर shark ने मगरमच्छ के आंखों के पीछे वाले हिस्से को पकड़ लिया अपने जबड़े से, ग्रेट वाइट shark ने, तो उसका बाइट फोर्स इतना ज़्यादा होता है कि मगरमच्छ को वो आसानी से मार सकती है। पर अगर मगरमच्छ ने shark का मुंह पकड़ लिया या फिर कोई भी जगह ऐसी पकड़ ली, तो वो तुरंत डेथ रोल शुरू कर देगा और उसके बाद shark का बचना नामुमकिन हो जाएगा। shark को मगरमच्छ अधमरा बना देगा। और shark के पास एक एडवांटेज ये है कि अगर वो मगरमच्छ के नीचे से हमला करेगी तो मगरमच्छ को वो आसानी से मार सकती है। दोनों जानवरों के पास एक दूसरे को मारने के लिए एडवांटेजेस हैं। तो अब आप जल्दी से कमेंट में बता दीजिए कि आपको क्या लगता है कि कौन मरेगा और कौन जिंदा रहेगा।